हेलो फ्रेंड्स मेरे यूट्यूब चैनल एश्टर नोली से इंगिंधी मैं आपका स्वागत है यह वीडियो जो है यह बावा अटोमे क्रिस्टार सेंटर में आप लोंकी जो 92 पोस्ट निकले थी जिसमें कि आप लोंके असिस्टेंस सेक्योर्टी ऑफिसर और सेक्योर्टी तो आप लोग देख सकते हैं कि आपका आपका आउट हो गया या इन आउटो का पूरी आप डिटेल चेक कर सकते हैं तो फ्रेंड्स मेरे जो आज का वीडियो है वो इसी से रिलेटेड है कि इसका स universo सिलेक्शन प्रोशेश क्या ची मुझ.. तो friends यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह selection process इस PDF का यदि PDF आप लोग के पास नहीं है तो इसका link मैं आप लोग को दे दूँगा वीडियो के discussion box में आप लोग क्लिक करके यहां पर पहुंच जाएंगे ठीक है तो selection process में आप लोग को बता दूँँ सबसे पहले assistance security officer यहां आप लोग को बता दूँँ इसके जो fiscal और return exam होने हैं यह दोनों के दोनों आप लोग के मुंबई में ही होंगे ठीक जी हां मुंबई में ही आप लोग के fiscal और return exam होंगे तो assistance security officer के लिए यह आप लोग ने बढ़ा है तो सबसे पहले मैं आप लोग को बता दूँँ इसमें आप लोग का fiscal होना ठीक है तो fiscal में क्या है कि सबसे पहले जो fiscal event है उसमें आप लोग mail यह आप लोग mail candidate है तो सबसे पहले तो आप लोग की होगी race 1.6 km यानि की 1600 मीटर की race होगी आप लोग की और 6.5 मिनट में आप लोग को यह complete करनी पड़ेगी यदि आप लोग नहीं कर रहे हैं तो race करना है इसके अलावा जो important चीज़ है वो है आप लोग की long jump चीज़ आपकी 3.65 मीटर 3 chance में यानि की 3 chance में आप लोग को 3.65 मीटर long jump करनी पड़ेगी तो इसकी भी practice आप लोग श्टार्ट करतीजे बहुत ज्यादा hard नहीं है ठीक है आप लोग कर सकते हैं इसे तो friends देखिए इसमें जो next है वो आप लोग का chin ups, push ups and sit ups जी हाँ chin ups, push ups, sit ups जी है आप लोग इसके बारे में नहीं जानते तो जान जाईए और ये भी start कर जी ठीक है इसमें आप लोग को बता दूँ जो chin up और push up है ठीक है इसमें अलग-अलग age group में बाट जिया गया है 30 से 30 की age group में 30 से 40 की age group और 40 से 45 की age group और 45 से एवर ठीक है तो जिस post के जिस category में आप लोग आते हैं General OVC, SC या फिर X-Servicemen उसी हैसाब से आप लोग इहां पर age divided है ठीक है तो आप लोग देख लेंगे आप लोग किस age group में आते हैं तो chin ups के बारे में आप लोग जानते होंगे chin ups जो होता है ये बिल्कुल pull up की तरह होता है जी हां आप लोग को लटकना होता है इस टेट उपर नीचे करना पड़ता है ठीक है तो आप लोग देख लेंगे इसे 30 साल की age group में तो आप लोग आट से 9 इसी बेगाशे 30 से 40 की age group में तो आप 5 से 6 और यदि आप 40 से 45 की age group में तो आपको 16 से 17 और यदि 45 से 12 से 13 आप लोग को chin ups करने पड़ें जो पूरी बिल्कुल श्टेट होगे बिल्कुल श्टेट होगे अपने हातों को हातों के सहारे अपने पूरे सरीर को उपर नीचे करना पड़ता है ठीक है पूसप भी आप लोग समझ गियोंगे इसके बाद बारी आती है बिल्कुल लेट के यानि कि पीटके बल में लेट के आपको अपने जो हातों को अपने पैरोंच चुना पड़ता है बार बार उटके ठीक है आपको समझ के हों गे इसमें आपे एस गूरूप से 39 3ab 2,000 बोब दो बडिखे लेंगे 20 से 25 सिटप करने पड़ें इसके बारे में चीन पूषसापण से चना करना इसके बाद बार आती फीमेल्ज यदि आप लोगोंने फीमेल्स हैं और आप लोगोंने असिस्टन सेक्योटी और जार की बरा वा है तो आप लोगों लिए 800 मीटर गी पूरे करने पड़ेगा तो यदि आप लोग भी स्टार्ट कर दीज आप लोग का होगा यह आप लोग को पीट केबल लेट के हाथों से अपने जो पैरों को बारवाच चुना पड़ेगा उठके आप लोग अपना गुरूप देख लेंगे किस गुरूप में आते हैं और किस पडेम नोस में कितने कितने क्टें आप लोग को करना एक हिए आप लोग 30-30 डी गुरूप में आते हैं तो आप लोग को 20 यहां पर 20 शिटप सकरने पड़ेंगे ठीक हैं तो जैसा आपका है वैसा आप लोग देख लिएक इसके बारे यहान तो जो यह ए movements स्टेंट सिक्योर्टीड अफिसर की है तिक जो रिटेन एग्जाम के बाद तो रिटेन एक्जाम क्या होगा उसके बारे में आप लोग देख लीजिए आप लोग जो पहला होगा वह कंपरेंशन होगा पिर दूसरा होगा रिपोड़ राइटिंग और इसके बाद जो चौता मास्क के पेपर होंगे आप लोग के 90 मिनट में देड़ घंटे में आप लोग को 60 कोसंस करने पड़ेंगे और इसके बार बारी आती है वो आती है सिक्योटी गार्ड इसके लिए जो क्वालिफिकेशन रखी गई थी वो रखी गई थी हाई स्कूल और इसमें 73 पोस्ट थी जी आप लोग का 3.65 मीटर तीन चांस में आप लोग को करना है ठीक है तो लॉग जंप में थोड़ा सा द्यान रखिए ठीक है लॉग जंप करना सुरू कर दीजिए और इसके बाद उसी प्रकार से आप लोग का भी चिनप पुसप और सिट अप्स होंगे ठीक है किस किस एयर ग करने पड़ेंगा तो आप लोग को समझ गयोंगे पीट के वाल लेट के अपने हाथों से पैरों को बारबार चूना होता है ठीक है फिर भी कुछ प्रोब्लम आ रही तो मुझे बताएगा मैं आप लोग को इसके बारे में ज्यानकारी दे दूग है कि कौन सी एक्सराइज क प्रकार से होती है और किस तरीके से करने छीए ठीक है तो कोई भी एक्सराइज जैसे कि आप लोग पुस अप कर रहे हैं या फिस चिन अप कर दें आप लोग तो अपनी चो स्रीर को बिलकुल आप लोग को इस्ट्रेट लगना ठीक है इस चीज़ आ ठीक है वहां पर आप हो को बताता रहे त्वैर कि आपको ऐसे करना है उनको देखते हो आप लोगो उने करना पड़ेगी और इसके बाद जो बारे ऐट बार्ट्स का है इसमें भी आपनो का फिसकल के बाद ईसमें भी फिसकल के बाद आप लोगा रेटन वहा तो यह जो मैंने आपनो को फिसकल और रेटन के बारे में पूरी जानकारी दी तो आप लोग चीना-पुस-पूस बगर बंगर उब्र तो पहँड़ा साधे एक बारर द कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो मुझे बताएगा मैं आप लोग की फूरी बदत करूंगा और रही बात रिटेन इंसाम की तो रिटेन इंसाम का वीडियो में एक दो दिन में ले आऊंगा बट अब ही जो है आप लोग फिसकल पर थोड़ा सा जादा देजिए रिटेन का वी सब्सक्राइब सेक्यर्टी गार्ड़ की जो वेकंसी निग्यूई थी उसके जो सेलेक्षण प्रोसेस के बारे हैं पता दिया है यही कुछ प्रॉब्लम लग रही है तो मुझे बताएगे मैं आप लोगों की पूरी में दो हूंगा बट उससे पहले मिए और भी नहीं करना और वीडियो को लाइक ज़रूर करना यार और बैल आपॉन के बटन को भी दबा लेजिए ताकि इससे कोई भी इंफोर्मेशन मुझे मिले तो मैं आप लोगों के लिए वीडियो बनाता रहा हूं ओके फ्रेंड भाई थेक्यों स्यूनेक्स टेंग